नमस्कार सभी को। चलिए बायोलॉजी की ये दूसरी क्लास है। Cytology चैप्टर स्टार्ट हुआ था कोशिका विज्ञान, और आज कोशिका विज्ञान की दूसरी क्लास होगी, ठीक है। तो कुछ बेसिक बातों की हमने चर्चा कर ली थी, उसी के आगे बढ़ते हैं। तो पहले एक बार तेजी से वो चीज़ें देख लेते हैं जो हम पढ़ चुके हैं। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था cell, कोशिका क्या है। सबसे पहले कोशिका की खोज किसने किया था? कोशिका की खोज किसने किया था? तो कोशिका की खोज किया था रॉबर्ट हुक ने। कोशिका की खोज करने वाले व्यक्ति का नाम है रॉबर्ट हुक। लेकिन ये जो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज करी है, ये कैसी कोशिका है? तो भाई ये डेड cell थी। कैसे थी? डेड cell. क्योंकि इन्होंने कोशिका की जो खोज करी थी वो कार्क से करी थी। कार्क क्या है? एक प्लांट का टिश्यू है, पादप है, ठीक है। तो कार्क में इन्होंने कोशिका की खोज करी थी, तो कोशिका की खोज तो हो गई थी, लेकिन वो मृत कोशिका थी, ठीक है, चर्चा हो चुकी। उसके बाद अगर बात की जाए कि लिविंग, लिविंग cell, जीवित कोशिका की खोज किसने किया? तो जीवित कोशिका की खोज किया है एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने। और एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने जो जीवित कोशिका की खोज किया है वो किसमें किया था? तो एक बैक्टीरिया में किया था। और वो बैक्टीरिया का नाम क्या था? तो माइकोप्लाज्मा नाम था, ठीक है। उसके बाद कोशिका सिद्धांत किसने दिया है? अगर प्रश्न आ जाए कि कोशिका सिद्धांत, cell थ्योरी किसने दिया है, तो मुझे बताओ भाई cell थ्योरी किसने दिया है? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है? स्लाइडेन एवं स्वान। बड़े इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक हैं, स्लाइडेन एवं स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया है, cell थ्योरी दिया है। डुट्रोचैट ने क्या किया है? डुट्रोचैट ने बताया था ये जो सेलें होती हैं, क्या होती हैं? सेलें होती हैं। ये सेलें मिलकर एक जो बड़ी संरचना बनाती हैं उसको टिश्यू कहते हैं, उसको ऊतक कहते हैं। तो ऊतक के बारे में डिट्रोचैट ने बताया था, ठीक है। एक थे, उनका नाम था रुडोल्फ विर्चो। रुडोल्फ विर्चो ने क्या बताया था? रुडोल्फ विर्चो ने बताया था कि एक जब पुरानी cell होती है तो ये पुरानी cell अपने आप को डिवाइड कर लेती है और डिवाइड करके क्या करती है? नई सेलों का निर्माण करती है। कहने का मतलब जब एक cell मरने वाली होती है तो अपने समान नई सेलों को जन्म देके मरती है। तो ये बात बताया था रुडोल्फ विर्चो ने बताया था। इसके लिए उन्होंने एक इस्तेमाल किया था, किस शब्द का इस्तेमाल किया था? Omnis cellula, omnis cellula to cellula, यह शब्द प्रयोग किया था। Omnis cellula to cellula. Omnis का मतलब होता है ओल्ड, सेलुला मतलब cell, टू का मतलब यहां पर ई था, क्या था? ई, और ई का मतलब टू। तो पुरानी cell से, ओमनिस का मतलब पुरानी, सेलुला मतलब cell, पुरानी cell से नई सेलों का निर्माण होता है, इस शब्द का मतलब यह होता है। और ये बात किसने बताई थी? तो आपके बताया था रुडोल्फ विर्चो ने बताया, ठीक है। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिकाएं कहां की होती हैं? नर्वस सिस्टम की होती है। सबसे लॉन्गेस्ट cell कहां की होती है? नर्वस सिस्टम की होती है। उसके बाद अगर हम बात करें पूरी दुनिया में सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है, तो सबसे छोटी कोशिका बैक्टीरिया की होती है और उसका नाम है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम, माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम, या उसको हम पीपीएलओ भी कहते हैं या एमएलओ भी कहते हैं। और ये जो पीपीएलओ है या एमएलओ है, माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम, जो पूरी दुनिया में सबसे छोटी कोशिका इसकी होती है, इसको हम जोकर कहते हैं, जोकर, जोकर बैक्टीरिया कहते हैं। जोकर बैक्टीरिया इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये अपनी शेप को क्या करता रहता है, चेंज करा करता है, ठीक है। तो चलिए ये चीजें हम पढ़ चुके थे, बेसिकली हो गया था। तो पूरी दुनिया में सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? तो सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे की। शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ा अंडा होता है। पूरी दुनिया में सबसे बड़ी जो cell होती है, लार्जेस्ट cell होती है, वो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। सबसे स्मॉलेस्ट cell किसकी होती है? तो स्मॉलेस्ट cell होती है आपका बैक्टीरिया की होती है। उसका नाम क्या है? बैक्टीरिया का नाम क्या है? माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम या पीपीएलओ या एमएलओ। अगर हम बात करें कि मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका, तो मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका होती है स्पर्म cell, और मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका होती है ओवम अंडाणु की, ठीक है। तो ये बेसिक चर्चाएं हैं, यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, कोशिका की खोज, कोशिका की जीवित कोशिका की खोज, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं, चलो। तो कोशिका की खोज हो चुकी है, कोशिका की खोज हो चुकी है। अब कुछ साइंटिस्ट और आएंगे, ठीक है, ध्यान दो। जैसे हम मान लें कि भाई ये कोशिका है, कोशिका, तो कोशिका की खोज हो गई है, मान लेते हैं ये कोशिका है। तो कोशिका में तीन इंपॉर्टेंट भाग होते हैं, ऐसे बना लेते हैं। मान लो ये cell है, ठीक, इस तरह से अगर ये कोई cell हम बना लेते हैं तो इस cell में मेन तीन चीजें, cell के तीन भाग होते हैं कह लो। एक भाग का नाम होता है सुरक्षा कवच, क्या नाम होता है? सुरक्षा कवच।
और दूसरा भाग होता है cell का कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य। और एक तीसरा भाग होता है जिसका नाम है केंद्रक। क्या नाम है भाई? केंद्रक, या इसको हम न्यूक्लियस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूक्लियस। ठीक है, अब ध्यान दो, क्यों समझो आप ऐसे इस बात को। अब सुरक्षा कवच के दो पार्ट होते हैं, अब ये बारी बारी से आएंगे, इनको समझना है हमें। एक होता है cell वॉल, जिसको कोशिका भित्ति कहते हैं, और एक भाग होता है cell मेम्ब्रेन। सब समझ में आएगा आपको, नो डाउट। कोशिका झिल्ली, cell मेम्ब्रेन, राइट। कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य के अंतर्गत कई सारी संरचनाएं होती हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का नाम सुना होगा आपने, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, और आपने इस नाम सुना होगा लाइसोसोम का, लाइसोसोम। अभी ये नाम लिख लें, सब आगे डिटेल में समझ में आएंगे आपको। लाइसोसोम, राइबोसोम का नाम सुना होगा, राइबोसोम, गाल्जी का है, Golgi body, Golgi body, Golgi का है, ठीक है। इसके बाद mitochondria, lysosome, ribosome, Golgi body, endoplasmic, endoplasmic reticulum, और भी कई सारी संरचनाएं हैं, बस इतना ही लिखते हैं, आगे पढ़ेंगे। रेटिकुलम, अभी सिर्फ परिचय है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका, कोशिका द्रव्य यानी केंद्रक होता है, केंद्रक, और केंद्रक में भरा होता है नाभिक बोल सकते हैं, नाभिक में भरा होता है नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल, ठीक है, नाभिकीय अम्ल भरा होता है। न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लियस में न्यूक्लिक एसिड, और ये नाभिकीय अम्ल दो प्रकार का होता है, आरएनए और डीएनए। नाम सुना होगा आपने, आरएनए और डीएनए। राइबोन्यूक्लिक अम्ल, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। तो ये सारी चीजें एक cell के अंदर होती हैं, ठीक है, ये स्ट्रक्चर होता है। तो इसको और अच्छे से आप समझ सकते हैं, ऐसे समझो, जैसे हमने एक cell उठाया, कान की cell उठा लिया, नाक की cell उठा लिया, कहीं की cell उठा लिया, यहाँ का सबसे छोटा भाग उठा लिया, यहाँ का कहीं का उठा लो, पूरे शरीर में कहीं का छोटा भाग उठा लो, तो मान लो cell का एक छोटा भाग हमने उठा लिया ऐसे, ठीक, कहीं का उठा लिया। तो मान लीजिए ये हमने cell उठा लिया, ये cell इसी तरह की cell है। तो जब रॉबर्ट हुक ने सूक्ष्मदर्शी से देखा तो इसी तरह की cell दिखाई दी, गोल गोल, ठीक है। ये cell है, इसके अंदर द्रव भरा हुआ है। क्या भरा है? द्रव भरा है, इसके अंदर द्रव भरा है और द्रव भरा हुआ है। कुछ पार्ट में तो द्रव भरा हुआ है, लेकिन कुछ पार्ट में गोल गाढ़ी संरचना है इस तरह से। और cell के चारों ओर, ये जो cell है इसके चारों ओर एक झिल्ली लगी है ऐसे, और फिर उस झिल्ली के बाहर यूँ समझ लो एक और लेयर है, ठीक। तो जो सबसे बाहरी लेयर है इसका नाम है कोशिका भित्ति। क्या नाम है? Cell wall. ऐसे ही स्ट्रक्चर होगा। अभी और कुछ बातें और समझ में आएँगी आपको। कोशिका भित्ति, cell वॉल। उसके बाद ये जो cell है, cell के चारों ओर ये जो मेम्ब्रेन जैसी दिख रही है, इसका नाम है कोशिका झिल्ली। अभी सिर्फ आपको शब्द सुनने हैं बस। Cell मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली, क्या क्या होता है इनके काम पता चलेंगे। कोशिका झिल्ली, ठीक है, ये हो गया कोशिका झिल्ली। अब ये जो द्रव भरा हुआ है कोशिका के अंदर, ये, ये जो पीला वाला द्रव भरा हुआ है, ये इसका नाम है साइटोप्लाज्म। क्या नाम है? साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य। क्या नाम है भाई? कोशिका द्रव्य नाम। और ये जो बड़ी संरचना दिख रही है, यहां पर अलग प्रकार का लिक्विड भरा होगा, गोल संरचना जो दिख रही है ये बड़ी संरचना, इसका नाम है न्यूक्लियस, नाभिक। क्या नाम है? और नाभिक में ही प्रेजेंट होते हैं आरएनए और डीएनए। ठीक, वो चर्चा हो। आप ध्यान दो, और क्या इसमें समझने वाली बात है।
अब ये जो कोशिका द्रव्य है पीला वाला, पीला, इस कोशिका द्रव्य में तमाम छोटी छोटी संरचनाएं प्रेजेंट है। जैसे इसी में आपको मिलेगा, ये मान लो माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगी, क्या मिलेगी? माइटोकॉन्ड्रिया। इसी में होगी आपकी माइटोकॉन्ड्रिया। और मान लो ये दूसरी संरचना हमने बना दिया गुब्बारे जैसी, इसका नाम होगा लाइसोसोम। क्या नाम होगा भाई? लाइसोसोम। सब इनके काम अलग अलग हैं, लाइसोसोम। और इस तरह से मान लो हमने ये दिखा दिया फुल चने के टाइप में, ये मान लो आपकी हो गई राइबोसोम। क्या हो गई? राइबोसोम इनको बोलते हैं, ठीक। तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, लाइसोसोम हो गया, राइबोसोम हो गया। उसके बाद मान लो इस तरह से कोई संरचना दिख गई, बस डुप्लीकेट चित्र बना रहे हैं इनके, तो इनका नाम हो गया endoplasmic, endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ठीक है। उसके बाद ये सारी संरचनाएं जो आपको दिख रही हैं, ठीक। तो ये है आपकी कोशिका cell. cell के अंदर इतनी चीजें होती हैं, और भी चीजें हैं, पहले तो आप इतनी चीजों को नोट करें, ठीक। सबसे पहले क्या होती है ये cell, ये जो दिख रही है cell, सबसे पहले ये क्या होती है? cell होती है। ये cell है, cell के अंदर ये जो पीला पीला द्रव भरा है इसका नाम है कोशिका द्रव्य, साइटोप्लाज्म। अब इसी कोशिका द्रव्य में कुछ संरचनाएं प्रेजेंट है, छोटी छोटी संरचनाएं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का नाम सुनते हैं, जहां पर ऊर्जा बनती है, तो cell के अंदर ऊर्जा बनती है, माइटोकॉन्ड्रिया। अब जैसे ये एक कान है, कान के अगर एक cell निकालोगे तो इतनी सारी चीजें प्रेजेंट हैं कान की एक cell में। कोशिका द्रव्य होगा, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया होगा, उसी में राइबोसोम होगा, राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, यानी वो प्रोटीन बना रही होगी। लाइसोसोम होगा, लाइसोसोम में एंजाइम होते हैं, वो हानिकारक पदार्थों को मारने का काम कर रही होगी। सब चीज का अपना अपना विशेष महत्व अभी हम समझेंगे। उसके बाद केंद्रक है कोशिका के अंदर, यानी कान की कोशिका लाओगे इसमें एक गोल गाढ़ी संरचना दिखेगी, उसका नाम है केंद्रक। उसी में होता है आरएनए, डीएनए। डीएनए का नाम सुना होगा आपने, डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होता है, ठीक है, पिता से बच्चे में आता है, इसीलिए चीजें मैच करती हैं, गुण मैच करते हैं, फेसेस मैच करते हैं। तो ये सारी चीजें हर जगह प्रेजेंट हैं आपकी, ठीक है। उसके बाद ये जो cell है, cell के चारों ओर एक मेम्ब्रेन होती है, इसका नाम है कोशिका झिल्ली। और ये कोशिका झिल्ली बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, किसको कोशिका के अंदर जाना है किसको नहीं जाना, हानिकारक पदार्थों को रोकेगी, क्योंकि सभी चीजें अगर चली जाएंगी तो cell डैमेज हो जाएगा ना, ठीक है। उसके बाद इसके बाहर एक कठोर और आवरण होता है जिसको बोलते हैं कोशिका भित्ति, cell वॉल। अब ये जो cell वॉल है ये हर जगह नहीं पाया जाएगा, कुछ चीजें हैं जो कुछ में होंगी कुछ में नहीं होंगी। अभी हम वो चीजें बता रहे हैं आपको, जैसे हमने कोई ऐसा एग्जाम्पल लिया जिसमें सब प्रेजेंट है या कुछ चीजें प्रेजेंट नहीं है, बट ये सारी चीजें सुनने को मिलेंगी, एक cell के अंदर दिखेंगी, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं? तो यहां तक आप इस बात को ऐसे समझिएगा, जहां भी cell वर्ड आ जाएगा तो दिमाग में आप बैठा लेना कि कोशिका है, कोशिका गोल है, गोल जैसी लगभग है, उसका स्ट्रक्चर स्फेरिकल टाइप है, उसमें द्रव भरा है, उसी में माइटोकॉन्ड्रिया है, उसी में प्रोटीन बन रहा है, कोशिका द्रव्य है, ठीक है। एक शब्द इस्तेमाल होता है, ध्यान देना, इस शब्द का प्रयोग करना है, या ऐसा शब्द आ जाए, एक शब्द होता है जीव द्रव्य। क्या होता है? जीव द्रव्य, इसको बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लाज्म। तो जीव द्रव्य और कोशिका द्रव्य में क्या अंतर है? देखो ये जो कोशिका द्रव्य है, ये जो कोशिका द्रव्य है, ये जो दिख रहा है, ये जहां पर ये पीला पीला संरचनाएं प्रेजेंट है, तो ये कोशिका द्रव्य है। अगर हम कोशिका द्रव्य में क्या करें, अगर हम साइटोप्लाज्म में, कोशिका द्रव्य में जहां माइटोकॉन्ड्रिया ये सब पूरा प्रेजेंट है, अगर हम साइटोप्लाज्म में क्या जोड़ दें, न्यूक्लियस जोड़ दें, नाभिक जोड़ दें, न्यूक्लियस नाभिक जोड़ दें, तो ये पूरी संरचना कहलाती है जीव द्रव्य। जीव द्रव्य मतलब पूरा स्ट्रक्चर जो दिख रहा है वो प्रोटोप्लाज्म है। कोशिका द्रव्य में न्यूक्लियस जोड़ दो, वो पूरा स्ट्रक्चर क्या होता है, जीव द्रव्य होता है। कंफर्म सभी को, राइट? चलिए, बड़ा बेहतरीन स्ट्रक्चर है ये। चलो ये हमने देख लिया। अगर ये चीजें हमें समझ आ गई हैं तो हम आगे समझेंगे बातों को, ठीक है। चलो हेडिंग डालो, टाइप्स ऑफ cell. हमारी अगली हेडिंग होगी टाइप्स ऑफ cell, कोशिका के प्रकार। ध्यान दो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, कोशिका के प्रकार बड़े इंपॉर्टेंट है। यहां से धुआंधार क्वेश्चन आएगा आपका, ठीक है। अब कोशिका के प्रकार में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे बनेगा? कोशिका बेसिकली दो प्रकार की होती है। हमने देखा था जीव दो प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय जीव, बहुकोशिकीय जीव। उसी प्रकार एक कोशिकीय जीव अलग है, एक कोशिका का मतलब उसमें एक ही प्रकार की कोशिका है, पूरा शरीर एक ही प्रकार की कोशिका से बना है। और बहुकोशिकीय मतलब बहुत प्रकार की कोशिकाएं। हमारे कान में अलग प्रकार की कोशिका है, दिमाग में अलग प्रकार की कोशिका है, लीवर में अलग प्रकार की कोशिका है, हर कोशिका का अपना अलग अलग फंक्शन है। तो हम लोग बहुकोशिकी में आते हैं, वो चर्चा हो गई थी, ठीक। अब कोशिका के प्रकार, तो कोशिका दो प्रकार की होती है। एक होता है आपका प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक बड़े इंपॉर्टेंट नाम है ये सब, ये नहीं समझ आएगा तो आगे फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। प्रोकैरियोटिक कोशिका, और एक होती है यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक cell. ठीक है, इनके हिंदी इंग्लिश नाम एक ही है, प्रो और यू। अब इनका मतलब क्या है समझो जरा। प्रो मतलब होता है प्री, और प्री मतलब होता है प्रारंभिक। क्या होता है? प्री मतलब होता है प्रारंभिक। जहां भी वर्ड आएगा कैरियोटिक, तो karyotic means cell, karyotic means कोशिका। इसी तरह यहां पर जहां भी you word आएगा, यू का मतलब होता है ट्रू, you का मतलब ट्रू। कैरियोटिक मतलब होता है न्यूक्लियस। अभी थोड़ी देर पहले आपने न्यूक्लियस देखा था, ठीक, नाभिक या केंद्रक बोलते, ठीक। और कैरियोटिक मतलब न्यूक्लियस, नाभिक, केंद्रक। अब देखो, कुछ ऐसी सेलें आपको मिलेंगी, कुछ ऐसे प्रकार की कोशिकाएं होंगी जिसमें जो केंद्रक होगा वो प्रारंभिक अवस्था में होगा। प्रारंभिक का मतलब केंद्रक जो है, प्रारंभिक का यहां सेंस क्या है? प्रारंभिक का सेंस यहां पर है जो केंद्रक होगा वो अविकसित होगा। क्या होगा? या कह सकते हैं अल्प विकसित होगा, अल्प विकसित, अल्प विकसित यानी इमेच्योर होगा। कुछ ऐसे cell हैं या कुछ ऐसे जीव हैं जिनमें केंद्रक न्यूक्लियस अल्प विकसित होता है, अल्प विकसित होता है या होता ही नहीं है, एब्सेंट होता है। क्या होता है? एब्सेंट होता है। उन्हें प्रोकैरियोटिक कहते हैं। मतलब ये समझो, जैसे ये कोशिका हमने बनाया, cell बनाया, ये क्या बनाया? कोई ऐसा जीव है, हर जीव में कोशिका होगी, अगर वो जीव है तो उसका शरीर कोशिका से जरूर बना होगा, सबसे छोटी कई कोशिका ही होगी, कंफर्म। अब कोई ऐसा जीव हमने ले लिया जिसकी में तो cell तो है, लेकिन इसका जो केंद्रक है ना, ये बड़ा पूरा बना नहीं, केंद्रक अल्प विकसित, अल्प विकसित होगा या केंद्रक जैसी कोई बात ही नहीं होगी, cell होगा ही नहीं, सॉरी न्यूक्लियस होगा ही नहीं। जैसे इसका बेटर एग्जांपल क्या है? इसका बेटर एग्जांपल है आपका बैक्टीरिया। तो जितने बैक्टीरिया हैं, जीवाणु, जीवाणु आपका प्रोकैरियोटिक में आता है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रोकैरियोटिक में आने का मतलब जीवाणु जो होता है उसमें केंद्रक नहीं होगा, या उसमें केंद्रक अगर होगा तो किसी काम का नहीं होगा, समझ रहे हैं, केंद्रक नहीं।
और एक होता है साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया सुना होगा, साइनोबैक्टीरिया, या इसी को हम लोग बोलते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल, नील हरित शैवाल या साइनोबैक्टीरिया एक ही बात है। तो जितने सारे बैक्टीरिया हैं वो आपके आएंगे प्रोकैरियोटिक में, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक, अगला पॉइंट। अब यहां पर क्या बात होती है भाई, ट्रू माने सत्य, और सत्य का मतलब होता है यहां पर इनमें जो न्यूक्लियस होगा वो विकसित होगा। क्या होगा भाई, इनमें जो न्यूक्लियस होगा वो डेवलप्ड, बढ़िया न्यूक्लियस। इसका अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो मान लो ये कोई cell है, क्या है, cell बना लिया ऐसे। अब इसमें जो नाभिक होगा ना, नाभिक होगा भी, अब प्रेजेंट भी होगा और नाभिक बढ़िया विकसित होगा। ठीक है, नाभिक बढ़िया विकसित होगा और नाभिक के चारों ओर इस तरह से झिल्ली पाई जाएगी। क्या पाई जाएगी, मेम्ब्रेन पाई जाएगी। तो ये न्यूक्लियस हो गया, इसमें नाभिक मिलेगा और न्यूक्लियस के चारों ओर एक मेम्ब्रेन भी हो रहेगी जिसका नाम है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। क्या नाम है, न्यूक्लियर, न्यूक्लियस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, नाभिकीय झिल्ली मेम्ब्रेन। ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नाम होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इसका नाम क्या होगा, नाभिकीय झिल्ली नाम होगा। ठीक, अब देखो इसमें तो नाभिकीय झिल्ली होगी, अगर आपसे कहा जाए क्या इसमें नाभिकीय झिल्ली होगी, तो इसमें नाभिकीय झिल्ली नहीं होगी, क्योंकि नाभिक ही नहीं है तो नाभिकीय झिल्ली कहां से होगी। और ये जो नाभिकीय झिल्ली होती है क्या करती है, ये सुरक्षा करती है। किसका सुरक्षा करती है, नाभिक की। भाई झिल्ली क्यों लगी है, अगर झिल्ली लगी है तो उसका कोई ना कोई काम होगा, नाभिक के अंदर कोई हानिकारक चीजें न जाएं, एक तरह से सुरक्षा का काम करती है ये नाभिकीय झिल्ली। ठीक, तो ये हो गए आपके यूकैरियोटिक। तो यूकैरियोटिक में कौन आएगा, हम लोग किसमें आएंगे, यूकैरियोटिक में। ध्यान दो, जिसमें केंद्रक होगा, नाभिक होगा, न्यूक्लियस होगा, वो बहुत ही विकसित इंसान होगा, डेवलप्ड होगा, उसका शरीर विकास करेगा। अगर बैक्टीरिया के अंदर, अगर बैक्टीरिया के अंदर नाभिक होता वो भी डेवलप करता, विकास करता, बड़े-बड़े बैक्टीरिया हो जाते हैं। ठीक है, आपके आसपास बड़े-बड़े बैक्टीरिया चलते हुए नजर आते हैं, जैसे कि कुत्ते, बिल्ली, चमगादड़ नजर आते हैं चलते हैं। लेकिन बैक्टीरिया इतना छोटा है, इतना छोटा इस वजह से क्योंकि उसके अंदर क्या नहीं है, नाभिक नहीं है। और नाभिक नहीं है तो वो अपने आप को क्या करता है, विकसित नहीं कर पाता है, डेवलप नहीं कर पाता है। ठीक है, तो ये सुरक्षा के तौर पे है। अब जैसे हम लोग जितने भी एनिमल हैं, तो हम लोग जंतु में आ जाते हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, पादप हैं, पेड़ पौधे बढ़िया विकसित हैं, देखो फंगी कवक भी विकसित हैं, एल्गी विकसित हैं, शैवाल विकसित हैं। तो ये जितना सारा विकसित दिख रहा है, बढ़िया प्रॉपर तरीके से ब्रह्मांड में नजर आ रहे हैं, कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, बकरी, गाय, भैंस, ये सब क्या है? यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक मींस इनका शरीर एक डेवलप्ड फॉर्म में है, बैक्टीरिया को किसी ने देखा नहीं है, दिखता नहीं है बैक्टीरिया, ठीक है। तो ये जो बैक्टीरिया वाले होंगे ये आपके अल्प विकसित में आ जाएंगे, ठीक। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि दोनों में क्या है और इसके एग्जाम्पल। सभी जंतु, पेड़ पौधे, कवक और शैवाल, एल्गी मतलब शैवाल, ये आपके आएंगे, इसमें आएंगे जरा बताओ, यूकैरियोटिक में। कंफर्म सभी को, ठीक। चलिए आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, ठीक है, और अगले दिन क्लास आपकी यहीं से फिर स्टार्ट होगी। बढ़िया अच्छे से नोट्स बनाएं और तैयार करते रहें, ठीक है, धन्यवाद।